ओम श्यंति, कितना सुंदर रहसी युक्त बाबा का मावाख्य है, कि यदि तुम अचल स्थिती के आसन पर बैठे रहोगे, तो स्वर्ग में सिंघासन प्राप्त हो जाएगा। स्वराज जदिकारी विश्वराज जदिकारी बनते हैं, सहज योगी आत्माएं विश्वराज जदिकारी बन जाते हैं, और जो चारो सब्जेक्ट में फूल मास लेते हैं, वो कई बार विश्वराज जदिकार प्राप्त करते हैं, पंतु हमें अपनी स्थिती को चारो की बल से अचल अडोल बनाना है हमें बाबा का ये भी सीक्रेट महवाक्याद रखना चाहिए कि यदि तुम अचल अडोल इस्थिती के सिंगासन पर वैथे रहो तो सारी समस्याएं इस इंगासन के नीचे दवकर नस्थ हो जाएंगी क्योंकि अचल अडोल इस्थिती रहने में हम बहुत पावरफुल भी हो जाते हैं वो निर्संकल्ब भी तब हमारे शक्तिसाली वाइब्रेशन्स सभी समस्याओं को नस्थ कर देते हैं तो विविन परिस्थितियों में ग्रस्त में रहते हुए अनेक बाते सुनते हुए अनेक समस्याओं को फेस करते हुए अपनी सारीरिक विमारियों को भी फेस करते हुए विविन संसकारों वाले मनुस्यों के साथ रहते हुए हमें अपनी स्थिती को अच्छल बनाना है बहुत बड़ा सभ्जेक्ट है हनेक बाते मनुस के सामने आती है मान अप्मान भी उसे सेहन करना पड़ता है सुकh दुख भी उसके जीवन में बहुत आते है सफलता सफलता भी उसका मार्ग रोकती है हार जीत सर्दी गर्मी ये भी बाधाएं उत्पन करती हैं गंतु यदि हम मास्टर सर्व सक्तिवान के स्वमान में रहें यदि हम ज्ञान चिंतन करके ज्ञान में मगन रहें तो हमें ज्ञान का बल का थोता रहेगा और ये ज्ञान का बल हमें विदिन इस्थानों पर पचल रहने में बहुत मदद करेगा यूँ तो सर्व पर थम हमें योग का ही बल चाहिए योग का बल होने से जब हम स्वमान में स्थित होते हैं तो हमारी स्थिती बहुत सुंदर हो जाती है अन्यथा कभी-कभी ये होता है केवल स्वमान के अभ्यास करने से मनों सपने को बहुत सक्ति साली और सफल महसूस नहीं करता है तो योग बल तो पहली-पहली चीज होनी चाहिए चार घंटे रोज योग करने वालों में इस वर ये शक्ति रहती है योग का बल रहता है जो छे गंटे योग करते हैं उनकी सका संसार को मिल्टी रहती है और जो आच गंटे और उससे जदा करते हैं वो तो इस अंसार के लिए light house, my house है वो तो ग्यानसूरिये हैं, master ग्यानसूरिये हैं उनके प्रकास से, उनकी सक्तियों के vibration से तो योग का बल भी बहुत चाहिए, लेकिन अपने पास ज्यान की कुछ पॉइंस बहुत strongly रखें, जो हमें अच्छ लडोल बनाने में बहुत बढ़ी भूमी का निभाएं, जैसे मुझे अच्छ चोटी बातों को माइं नहीं करना है, मुझे च्छ चोटी बाते सुन कर अपने को फरेशान नहीं कर देना है, कुछ भी हो जाए, मुझे अपनी स्थिती को डिस्टर्ग नहीं करना है, एक्से सुन्दर थोट भी हमें बहुत मजबूत बनाते हैं, अन्यसा कभी कभी क्या होता है कि मनों से इतना sensitive हो जाता है, कि हर शोटी बात उसकी मनों स्थिती को परभावित करने लगती है, और तब उसको अचल डोल रहना बहुत दूर की बात लगती है, तो आईए आज हम अभ्यास करेंगे, मेरा उज्य स्वरूप, विस्नू स्वरूप, महा विस्नू को देखें, सेशएया पर विराजमान, पांचो विकार जिनकी छत्रचाया बन गए, चारोर सागर में लहरे और तुफान, लेकिन जो अचल अठोल बन गए, जोगी थाज्यान में मगन है, और धनलक्स में इनके चर्णों में है, ये है हमारी स्थिती, अपने स्वरूप को बार बार इस मर्ती में विजुलाइजे सन में लाएंगे, और संकल्प देंगे, ये मैं हूँ, ये मेरी स्थिती है, तो अपने पुझ्य स्वरूप का बहुत अच्छा नशाज रखेंगे, बहुत सुन्दर इसकी अनुभूती करेंगे, और साथ में अभ्यास करते रहेंगे, बीच बीच में मैं परमधाम में सर उ सक्तिवान के साथ हों, और संदी.